JMD News चैनल में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम सेहत के सूत्र। सेहत के सूत्र में आज हम बात करेंगे प्रोस्टेट पर। वैसे तो प्रोस्टेट एक सामान्य बीमारी है जो 50-55 की उम्र के बाद पुरुषों को प्रायः हो जाती है, लेकिन जब प्रोस्टेट में कैंसर हो जाता है तो यह जटिल हो जाती है। आज इसी विषय पर प्रोस्टेट क्या है, प्रोस्टेट में कैंसर कैसे डेवलप होता है, उसकी जांच कैसे की जा सकती है और उसकी रोकथाम करने के क्या उपाय हैं, इन सारे विषयों पर चर्चा करने के लिए हमारे पास मौजूद हैं शहर के प्रसिद्ध यूरोलॉजिस्ट dr वी के मिश्रा। डॉक्टर साहब, आपका स्वागत है।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताइए, क्योंकि ये पूरा महीना prostate awareness, cancer awareness week month के रूप में मनाया जाता है, तो प्रोस्टेट है क्या बीमारी?
एक्चुअली बीमारी के रूप में तो इसको हम लोग बाद में देखेंगे। प्रोस्टेट एक नॉर्मल, जिसको हम लोग पौरुष ग्रंथि कहते हैं, ये सभी पुरुषों में पाई जाती है और ये जन्म से हमारे साथ होती है और 50 वर्ष की उम्र के बाद इसका आकार बढ़ने लगता है, जिससे ये कुछ ऐसे लक्षण पैदा करती है जैसे पेशाब रुक रुक के होना, पेशाब जल्दी जल्दी होना, पेशाब का धीरे होना, पेशाब रुक जाना, कभी-कभी मूत्र संक्रमण हो जाना या पेशाब में खून आ जाना।
जी। जी जी।
जब ये लक्षण पैदा करने लगती है तब ये पेशेंट को परेशानी पैदा करती है और ऐसी स्थिति में मरीज हम लोगों के पास आता है इलाज के लिए।
डॉक्टर साहब, सामान्यतः ये भी देखा जाता है, कई लोग ये शिकायत करते हैं कि साहब मैं यूरिनल बार बार जाता हूँ लेकिन पूरी तरीके से नहीं हो पाती, क्या ये भी एक लक्षण है उसका?
हाँ जी, ये लक्षण मैं भूल गया था, धन्यवाद आपने मुझे इसका याद दिलाया।
हम्म।
ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट लक्षण है और कई बार ऐसा भी होता है कि जैसे मैंने बताया कि पेशाब एकदम से रुक गई और कई बार रुकी हुई पेशाब मरीज को पता नहीं चलता है और वो अंदर ही अंदर किडनी को डैमेज करती है।
अच्छा।
तो ये वो अवस्था होती है जब कि प्रोस्टेट की वजह से किडनी तक डैमेज हो सकती है। तो इस अवस्था से आने से पहले ही पेशेंट को एक यूरोलॉजिस्ट को दिखा लेना चाहिए।
डॉक्टर साहब, ये तो बात हो गई लक्षणों की। ये हम लोग इस पूरे महीने में प्रोस्टेट कैंसर अवेयरनेस मंथ मना रहे हैं, तो प्रोस्टेट में कैंसर कैसे डेवलप हो जाता है?
देखिए, प्रोस्टेट में चूँकि जैसे मैंने बताया ये एजिंग प्रोसेस होता है और इससे सारे लक्षण वही होते हैं जो अभी मैंने आपको बताए, और इन्हीं लक्षणों के द्वारा प्रोस्टेट में कैंसर का भी पता चलता है।
जी। जी।
तो बहुत सी बार ऐसा होता है कि मरीज ये समझता है कि ये उम्र की वजह से ऐसा हो रहा है, और जबकि अंदर उसके अंदर कैंसर के कीटाणु प्रविष्ट करके गए और जिससे वो कैंसर के रूप में पीड़ित हो गया। तो इसका पता इसीलिए लगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर कैंसर प्रारंभिक अवस्था में पकड़ा जा सकता है तो उसका पूर्णतः इलाज भी हो सकता है और वो क्यूरेबल है। क्योंकि लेट स्टेज में इलाज तो हो सकता है लेकिन वो क्यूरेबल ना हो करके केवल कंट्रोल की अवस्था होती है। तो बहुत सरल टेस्ट हैं, शारीरिक परीक्षण है, कुछ खून की जांचें हैं, कुछ अल्ट्रासाउंड है और लास्ट में बायोप्सी है, जिसके द्वारा हम लोग प्रोस्टेट के कैंसर का पता अर्ली स्टेज में लगा सकते हैं और हम लोग उसका पूर्णतया उपचार कर सकते हैं।
तो प्रारंभिक जांच क्या होती है इसमें?
हाँ, ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया क्योंकि दर सबसे प्रारंभिक जांच तो किसी यूरोलॉजिस्ट को दिखाना होता है और वो यूरोलॉजिस्ट लैट्रीन के रास्ते से, गुदा द्वार से, उंगली के द्वारा एक परीक्षण करता है जिसको हम लोग पीआर एग्जामिनेशन कहते हैं, जिसमें कोई पैसा नहीं लगता, सिर्फ देखना होता है, जिसके द्वारा प्रोस्टेट की कंसिस्टेंसी यानी कि वो कितना हार्ड है, सॉफ्ट है, फर्म है, उसी के हिसाब से हम लोगों को एक प्रारंभिक संदेह जिसको कहते हैं फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, वो हो जाती है।
ठीक है। जी। हाँ हाँ हाँ।
और अगर उसमें ये संदेह है कि हाँ ये कैंसर हो सकता है तो इसके लिए दो और टेस्ट होते हैं। एक अल्ट्रासाउंड होता है विशेष प्रकार का जो गुदा द्वारा ही होता है, जिसको ट्रांसरेक्टल अल्ट्रासाउंड कहते हैं, वो कराना पड़ता है।
अच्छा अच्छा।
और एक टेस्ट और होता है जिसको ब्लड के द्वारा कराते हैं, उसका नाम होता है प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन यानी पीएसए का टेस्ट।
पीएसए।
बस इस टेस्ट के बारे में यहाँ मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस टेस्ट को अमूमन लोग अपने मन से करा लेते हैं, वो गलत होता है। क्योंकि होता क्या है कि वो अगर उसको कराने का एक समय होता है, अगर आपने गलत समय पे यानी इन्फेक्शन में, पेशाब रुकने में, नली डालने में, ऐसे समय पे वो करा लिया या नली या गुदा द्वारा एग्जामिन करने के तुरंत बाद करा लिया, तो ये टेस्ट की रिपोर्ट ज़्यादा आती है और वो एक फॉल्स अलार्म सेट हो जाता है कि हमें प्रोस्टेट का कैंसर है।
हाँ हाँ।
तो ऐसी सारी अवस्थाओं में ये कैंसर का टेस्ट कभी भी नहीं कराना चाहिए। हमारे कुछ चिकित्सक मित्र भी ऐसे हैं जो अक्सर गलती से ये करा लेते हैं मरीजों के प्रेशर में आकर के। तो मुझे लगता है कि इस चीज़ को एक आम जनसाधारण को पता होना बहुत ज़रूरी है कि इस टेस्ट को कराना कब है।
ये बहुत अच्छी बात आपने बताई कि सामान्यतः आप चूँकि गूगल का ज़माना आ गया है तो लोग जानकारियाँ गूगल से हासिल कर लेते हैं और उनको लगता है कि हम पहले डॉक्टर के यहाँ क्यों जाएं, पूरी रिपोर्ट लेके जाएं।
जी जी। जी जी।
तो ये नहीं करना चाहिए, बल्कि जो आपने बताया कि सबसे पहले आप चिकित्सक से को अपने सिम्टम्स बताइए, चिकित्सक खुद जांच लेंगे कि हाँ आपके में किस जांच की आवश्यकता है और किस स्तर पर और कब जांच होनी चाहिए, तभी जांच कराई जानी चाहिए, वरना अनावश्यक जांच कराने से और संक्रमण काल में जांच कराने से इसके नुकसान भी हो सकते हैं।
जी जी जी। बहुत बहुत।
ये आपने बहुत अच्छी बात बताई हमारे दर्शकों को। अब डॉक्टर साहब ये बताइए ज़रा सा कि ये इसकी रोकथाम कैसे की जा सकती, कैसे कौन सा क्या अवेयरनेस रहे कि जिससे हम इस बीमारी के चपेट में ना आएं या बचे रहें।
देखिए, वैसे तो मैं आपको एक शुभ सूचना ये दे दूं कि प्रोस्टेट का जो कैंसर है, फॉर्चुनेटली हम इंडियंस के लिए, हम हमारी रेस ऐसी है जो इस कैंसर से काफ़ी प्रोटेक्टेड है।
हम्म। अच्छा अच्छा।
हाँ, अगर हम यही चीज़ देखें तो अमेरिका में ये इस बीमारी का प्रतिशत बहुत ज़्यादा है।
हम्म हम्म।
सत्तर साल, एक तो वहाँ एजिंग पॉपुलेशन भी ज़्यादा है, साठ साल के ऊपर या सत्तर साल के ऊपर वहाँ एजिंग प्रोसेस ज़्यादा है उस, और उनकी रेस ठंडे मुल्क में रहने वाले वो गोरे लोग हैं जिनका खान पान काफ़ी नॉन वेजिटेरियन है और वो पानी का बहुत कम सेवन करते हैं।
हाँ हाँ।
ये सारे फैक्टर्स जो हैं उनके अगेंस्ट में जाते हैं और ये देखा गया है कि अमेरिका में इसका इंसिडेंस ज़्यादा है। वहीं जो हमारे इंडियंस हैं जो वहाँ जाके बस गए हैं, वो in spite of the fact कि वो वहाँ रहते हैं, उसी वातावरण में रहते हैं, वो खान पान उनका और उनको कुछ रेशियल प्रोटेक्शन ऐसा है जिसकी वजह से वहाँ पर इंडियंस में ये कैंसर कम पाया जाता है, उनमें कम है।
जी। मतलब वहाँ रहने के बाद भी उनमें कम पाया जाता।
कम से कम एक दो जनरेशन तक तो ये प्रोटेक्शन रहता है, उसके बाद ये प्रोटेक्शन ख़त्म हो जाता है।
हम्म हम्म।
अभी इस पर रिसर्च चल रही है, तो इसके बारे में तो मैं बहुत ज़्यादा विस्तार से नहीं बता पाऊँगा, लेकिन ये है कि इंडियन पॉपुलेशन को प्रोटेक्शन है और वो हम लोगों को बाय वर्च्यू ऑफ रेस है, और जहाँ पर हम लोग रहते हैं यहाँ का वातावरण ट्रॉपिकल कंट्री है हमारी, यहाँ पर वातावरण जो है थोड़ा गर्म है और अभी भी शाकाहारी खाना यहाँ मेन खाना है।
अच्छा। जी।
ऐसा देखा गया है कि मांसाहार का सेवन करना और फास्ट फूड खाना और इस तरह की जो लाइफ स्टाइल हो गई है कि जिसमें कि सेहत के लिए हम लोग संयमित भोजन और ये सब नहीं करते हैं, ये सारे फैक्टर्स जो हैं ये प्रोस्टेट के कैंसर के बढ़ने के मेन कारण हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो ये तो मतलब हम लोगों के लिए सौभाग्य का विषय है कि भरतवंशी की वातावरण ही ऐसा है जिसके कारण हम लोगों को प्रोस्टेट कैंसर की संभावनाएं कम हैं।
जी। ग्रीन टी है, टमाटर है, और आपका गोभी है, ये सारे ऐसी चीज़ें हैं जो हमको प्रोस्टेट कैंसर से प्रोटेक्ट करती हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा।
जी, ये एक एक जनरल बात है। अब जिसको हो गया है उसको तो नहीं कर पाएगी, लेकिन एक या डिले कर सकती है।
हाँ हाँ हाँ।
तो हाँ, और अगर हम लोग अवेयर हो गए, जैसे कि हमने अभी आपसे रिक्वेस्ट की कि हर पुरुष जो 50 वर्ष के ऊपर है अगर एक कुशल यूरोलॉजिस्ट को दिखा लेता है तो प्रारंभिक स्थिति में अगर उसका परीक्षण हो जाता है और उसका प्रोस्टेट का कैंसर पता चल जाता है तो उसका 100 परसेंट क्योर है।
और ये हमारे खान पान में है सामान्य रूप से।
ये बहुत इम्पोर्टेंट।
डॉक्टर साहब, मुझे लगता है कि शायद भारत सरकार भी इस ओर चिंतित है और आपके जो स्वास्थ्य संबंधी संगठन हैं वो भी इस दिशा में लगातार काम कर रहे हैं। शायद इसी वजह से उन्होंने सितंबर के महीने को प्रोस्टेट कैंसर अवेयरनेस मंथ के रूप में लिया है और शायद इस महीने में कई यूरोलॉजिस्ट ऐसे हैं जहां जिन्होंने अपने अपने केंद्रों में इसकी जांच करने का एक सिस्टम बना रखा है कि लोग आएँ, लोग अपना बताएं और उनकी जांच करके उनको बताया जा सके कि भाई कैसे है। और शायद आप लोग अवेयरनेस के लिए कुछ जागरूकता के लिए कुछ अभियान भी चला रहे हैं, तो क्या अभियान है जरा सा ये बताने का कष्ट करें।
हाँ, मैं आपको हाँ मैं ये बताना चाहूँगा कि पिछले दस वर्षों से ये ये जो प्रोग्राम है ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने पिछले दस वर्षों से पूरे विश्व में चलाने के लिए यूरोलॉजिस्ट को रिक्वेस्ट की है और पिछले दस वर्ष से Kanpur यूरोलॉजी सेंटर में हम इस अभियान को चला रहे हैं, हर वर्ष करते हैं।
जी। जी जी हाँ।
इसमें हमने पूरे माह में अपने यहाँ एक कैंप लगाया हुआ है जिसमें कि जितने भी वरिष्ठ नागरिक हैं उनको सबको परीक्षण, परामर्श, जांचों और यहाँ तक कि ऑपरेशन में लगभग 25 परसेंट की छूट दे रखी है। इसके अलावा जितने भी संडेज़ हैं वहाँ हमने एक निशुल्क कैंप लगाया है जो पेरिफेरल जगहें हैं। पहला कैंप उन्नाव में लगा था एक तारीख को, आठ तारीख को ये कैंप लगा था घाटमपुर में, पंद्रह तारीख को ये फतेहपुर में लगेगा, बाईस तारीख को ये फतेहगढ़ में या फर्रुखाबाद में लगेगा और उनतीस तारीख को ये कैंप हमीरपुर में। इस तरह से आसपास के जितने, हाँ, जहाँ पर यूरोलॉजिस्ट नहीं है, हमने कह तो दिया कि भाई यूरोलॉजिस्ट को दिखा लेना, गांव का आदमी बेचारा यहाँ तक कैसे आएगा और सिर्फ चेकअप के लिए उसको पता ही नहीं कि जाना कहाँ है।
मतलब जहां पर ये सुविधाएं नहीं हैं। हाँ हाँ। कैसा जाएगा? हाँ हाँ। जी जी।
तो जिसको कहते हैं डॉक्टर एट योर डोर, हमने ये स्कीम चलाई जिससे कि, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, तो वो चीज़ करना, उस वहाँ जाते हैं, वहाँ पर हम लोग एक हाँ एक कैंप में पहले वहाँ पर ये जन प्रसारण कर दिया जाता है कि भाई फलां दिन डॉक्टर आएगा, तो जो लोगों के रजिस्ट्रेशन होते हैं वहाँ हम लोग उनको परीक्षण करते हैं।
हाँ हाँ। तो इसमें करते क्या हैं डॉक्टर साहब आप लोग जाते हैं वहाँ लोगों को अवेयर करते हैं, लोगों को बुला के पहले तो
कुछ जांचें जो ज़रूरी हैं जैसे पीएसए की जांच अगर ज़रूरी है तो पहले निकलवा लेते हैं, यूरोफ्लोमेट्री का टेस्ट करा लेते हैं जिससे कि पेशाब की धार कंप्यूटर से चेक हो जाती है।
उसके बाद जिन मरीजों को दवाओं की आवश्यकता होती है तो एक हफ्ते की दवा निःशुल्क वहाँ दी जाती है और उनको ये बताया जाता है कि अगर आपको ऑपरेशन की ज़रूरत है तो वो हमारे सेंटर में, चूँकि गांव में ऑपरेशन तो लेज़र से नहीं किया जा सकता, उसको वो अगर कम पैसे में यहाँ आकर के वो करा सकते हैं।
बहुत अच्छी। हाँ हाँ हाँ।
इस तरह की वो कभी भी करा सकते हैं, ऐसा नहीं कि इसी महीने में है, क्योंकि वो कैंप का पार्ट हो गए। तो इस तरह से हम लोगों का एक ये छोटा सा प्रयास है और मैं रिक्वेस्ट करूँगा अपने यूरोलॉजिस्ट भाइयों से भी, जो लोग हैं और जितने भी हमारे चिकित्सक बंधु हैं, कि वो इस इस अभियान में साथ में जुड़ें, जिससे कि एक बीमारी को हम लोग जड़ से ख़त्म कर सकें।
बहुत अच्छी बात बताई डॉक्टर साहब आपने कि किस तरीके से जगह जगह जाकर जागरूकता फैलाई जा रही है। अब समय हो गया एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम जल्द ही हाजिर होते हैं।
मेहमान नवाजी का शाही अंदाज, Khidmat restaurant, covered and open air का खुशनुमा माहौल, फुली एयर कंडीशन, बेहतरीन service, Indian, Mughlai, Chinese and continental food prepared by well trained chef, आपकी खिदमत के लिए हमेशा तैयार। Khidmat restaurant, grand Geet hotel, the mall, Kanpur.
200 ग्राम सोया चंक्स के साथ पाइए 80 ग्राम सोया मिनी चंक्स और एक रेसिपी बुकलेट बिल्कुल फ्री।
हेल्दी रहना सिंपल है।
नमस्कार, मैं आचार्य पंडित पवन तिवारी ज्योतिष चक्र के माध्यम से आपको बताएंगे रोजाना आपके राशियों का हाल कैसा रहेगा आज का दिन आपका और क्या है आज का नक्षत्र। सुबह साढ़े आठ बजे ज्योतिष चक्र में JMD News पर।
मनोरंजन ही मनोरंजन मात्र एक सौ छिहत्तर रुपए में। जी हाँ, डेन नेटवर्क्स लाया है अपने उपभोक्ताओं के लिए एक नया प्लान जिसमें आपको मिलेंगे 136 चैनल, वो भी मात्र एक सौ छिहत्तर रुपए प्रति माह में। उसमें आप देख सकेंगे 100 फ्री टू एयर चैनल्स और 36 पे चैनल्स, जैसे आज तक, जूम, सीएनबीसी आवाज, movies okay, Sony Max, Star Sports First, Star Utsav movies, Zee Salaam और भी बहुत से पे चैनल्स। तो देर किस बात की, आज ही अपने केबल ऑपरेटर से।
ब्रेक के बाद आपका एक बार पुनः स्वागत है। डॉक्टर साहब, हम लोग बात कर रहे थे कि प्रोस्टेट कैंसर ऑपरेशन की, लेकिन इसके पहले हम जानना चाहते हैं, हमारे दर्शकों को बताइए कि क्या कैंसर में ये ऑपरेशन ही इसका इलाज है या दवाइयों से भी इसको रोका जा सकता है?
देखिए, कैंसर जहाँ तक बात है, कैंसर में तो ऑपरेशन ही होता है, लेकिन अगर प्रारंभिक अवस्था में वो पकड़ लिया गया तो बगैर बायोप्सी के तो ये हो नहीं सकता। तो बायोप्सी करने के बाद अगर ऑपरेशन कर दिया जाए, जिसको कि हम लोग रेडिकल प्रोस्टेटेक्टमी कहते हैं, ये दो विधियों से होता है, लेप्रोस्कोपी से होता है और आजकल ये रोबोटिक से होने लगा है।
जी जी। हम्म। अच्छा अच्छा।
तो अब ये दोनों विधियाँ अनफॉर्चुनेटली अभी Kanpur में उतनी प्रचलित नहीं है, क्योंकि हमारी ये टेक्नोलॉजी थोड़ी महंगी है।
हम्म।
तो जो ये लखनऊ में संजय गांधी में भी अभी ये उपलब्ध नहीं है। आप समझ सकते हैं कि कितनी महंगी टेक्नोलॉजी है, लेकिन अभी भी ये ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट और सफदरजंग हॉस्पिटल दिल्ली में ये उपलब्ध है।
हाँ हाँ।
और ये होने के बाद कुछ लोगों को कुछ दवाओं के सेवन करना पड़ता है तीन से छः महीने तक सर्जरी के बाद।
सर्जरी के बाद,
लेकिन कुछ पेशेंट जो एडवांस स्टेज में आते हैं, जिनको जिनको ये पता नहीं चल पाया कि गिग बढ़ गई है या उसमें कैंसर हो गया है, ऐसे पेशेंट्स में हम लोग हार्मोन ट्रीटमेंट करते हैं।
जिनको शुरू में ही पता लग गया कि हाँ भाई प्रोस्टेट की ग्लैंड बढ़ गई है। हम्म। हाँ जी। अच्छा।
इसमें यही एक ऐसा कैंसर है जिसमें कीमोथेरेपी से पहले हार्मोन थेरेपी होती है, जिसमें कि दोनों अंडकोश निकाल दिए जाते हैं, जिससे टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो प्रोस्टेट के कैंसर को तेज़ी से बढ़ाता है उसको हम लोग कंट्रोल में कर लेते हैं, तो कैंसर तेज़ी से नहीं बढ़ता।
हम्म। बढ़ाता है जी।
अब आजकल टेस्टिस को नहीं निकाला जाता, उसके बदले में टेस्टोस्टेरोन के विपरीत काम करने वाले कुछ इंजेक्शन्स होते हैं जो हर तीन महीने पे लगाए जाते हैं।
अच्छा अच्छा।
इन दवाओं का सबसे अच्छी बात यह है कि बहुत ज़्यादा कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, सिवाय इसके कि हम लोगों को कैल्शियम और विटामिन डी थ्री पेशेंट्स को सप्लीमेंट करना पड़ता है।
हम्म।
तो वो जो पुराने समय का कीमोथेरेपी वाला कंसेप्ट था, वो जो आदमी को बहुत कमज़ोर कर देता था, तो वो सब इसमें, हाँ, उसमें ये सब नहीं है।
हाँ हाँ। और उससे एक डर सा भी था लोगों को।
और इसमें रेडियोथेरेपी का भी बहुत थोड़ा सा रोल है।
जी जी।
कीमोथेरेपी उन लास्ट स्टेज के कुछ पेशेंट्स में दी जाती है जिनको कि इन दोनों विधियों से फ़ायदा नहीं होता है या उससे भी एडवांस स्टेज में पहुंच गए, तो ऐसे पेशेंट्स को कीमोथेरेपी देते हैं, जिसमें 10 से 20 परसेंट पेशेंट्स को 2-3 साल तक का लाभ होता है। 2-3 साल का बहुत पी, लंबा पीरियड हो गया, जिससे कि ये एक लाइलाज बीमारी का अगर इलाज इतना भी संभव है तो कम से कम पेशेंट सुखी पूर्वक जीवन व्यतीत कर देता है।
रही बात प्रोस्टेट की जो एजिंग पॉपुलेशन है जिससे कि उसको लक्षण होते हैं, ये तो कैंसर की बात हो गई।
जी।
प्रोस्टेट में जो एजिंग प्रोसेस की वजह से जो पेशेंट बढ़ते हैं, जिनको लक्षण होते हैं, ऐसे पेशेंट्स में भी सबको ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं होती।
अच्छा अच्छा।
लगभग 70 से 80 प्रतिशत मरीज ऐसे हैं जिनको दवाओं के द्वारा कंट्रोल किया जा सकता है।
जी। हम्म हम्म। किया जा सकता है, बहुत अच्छी बात है ये।
बस फ़र्क ये है कि इनको 4-5 साल तक दवाएं खानी पड़ती हैं। तो आर्थिक रूप से ये लगभग ऑपरेशन से ज़्यादा महंगा इलाज हुआ, क्योंकि ऑपरेशन तो एक ही बार कराना पड़ता है, लेकिन जिन लोगों को, लेकिन ऑपरेशन के अपनी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो अगर किसी को दवा खाने से फ़ायदा है और वो 4-5 साल तक खा सकता है तो उसको वही करना चाहिए।
हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ।
आ,
अच्छा, इस ऑपरेशन का एज से नहीं कोई फ़र्क पड़ता कि जैसे थोड़ी ज़्यादा एज है, सत्तर साल बहत्तर साल है?
ऐसा कुछ नहीं।
अच्छा अच्छा।
अब अब टेक्नोलॉजी काफ़ी बदल गई है, दूरबीन से ये ऑपरेशन होते हैं, 90 साल 100 साल तक के पेशेंट्स का हम लोग करते हैं और मेडिकल फैसिलिटीज़ इतनी अच्छी हो गई हैं कि पेशेंट्स को रिकवर होने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती।
हम्म। जी जी। अच्छा अच्छा। तो ये तो डॉक्टर साहब आपने बताई सर्जरी की, और अगर सर्जरी की स्थिति नहीं है तो दवाइयों से कैसे इस रोग को कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन क्या खान पान का भी या लाइफ स्टाइल का भी कुछ प्रभाव पड़ता है इस पर?
बहुत लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन इसका पहला सूत्र है इलाज का, क्योंकि 40 या 50 वर्ष की अवस्था के बाद हम लोग ऐसा कहते हैं कि पेशेंट्स को अपना पानी या लिक्विड्स का जो सेवन है वो संयमित कर लेना चाहिए।
जी। हम्म।
इसका संयमित करने से मेरा मतलब ये है कि इन जनरल जितने भी मरीज़ हमारे पास आते हैं वो अक्सर ये कहते हैं कि साहब हम पानी बहुत पीते हैं। कितने? क्योंकि हमको बताया गया है, बचपन से बताया है, हर डॉक्टर बताता है पानी ज़्यादा, वो ज़्यादा और कम की मात्रा बहुत इम्पोर्टेंट है। 50 वर्ष की अवस्था के बाद किडनी पे ज़्यादा लोड ना पड़े, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि पानी की मात्रा डेढ़ से दो लीटर 24 घंटे में होनी चाहिए।
हाँ, क्योंकि जो पानी हम पीते हैं वो किडनी ही तो उसको फिल्टर करती है।
वो अल्टीमेटली किडनी से फ़िल्टर होता है, और फिल्टर तो किडनी, पता लगा एक चीज़ के लिए आप इलाज कर रहे हैं, दूसरी चीज़ को कमज़ोर कर रहे हैं।
जी जी।
तो पानी की मात्रा इतनी होनी चाहिए। शाम को छः बजे के बाद से पानी की मात्रा बिल्कुल कम होनी चाहिए। खाने के साथ पानी ले ले आदमी, बस उसके बाद दो घंटे बाद वो आराम करे, जिससे कि रात में उसको कई बार उठना ना पड़े। तो ये सारे जो लक्षण होते हैं कि रात में कई बार पेशाब के लिए जिससे नींद डिस्टर्ब हो रही है, तो ये काफ़ी चीज़ें तो केवल लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन से ही ठीक हो सकती हैं। ये इसका पहला इलाज है।
जी जी।
उसके अलावा जैसा मैंने आपको भी बताया कि अगर वो संयमित समय पे भोजन करता है और मॉर्निंग वॉक करता है या मॉर्निंग में वो थोड़ा व्यायाम करता है, थोड़ी बहुत अगर साइकिलिंग कर सकता है तो साइकिलिंग कर ले, इस तरह की जो चीज़ें, योगासन इसमें बहुत फ़ायदेमंद होता है।
हाँ हाँ।
योगासन से हमारे शरीर की जो पेल्विक फ्लोर की मसल्स होती हैं वो काफ़ी संकुचित और वो होती हैं, जिससे कि पेशाब के कंट्रोलिंग पावर बढ़ती है, स्टेमिना बढ़ता है।
हाँ हाँ।
तो ये डायरेक्टली तो नहीं, लेकिन इनडायरेक्टली ऐसे सभी मरीजों को बहुत फ़ायदा होता है। रोकने का तो देखिए, जैसे उम्र को बढ़ने से नहीं रोका जा सकता, तो उसी तरह से प्रोस्टेट को बढ़ने से नहीं रोका जा सकता, लेकिन उसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, उससे द्वारा होने वाले लक्षणों को कंट्रोल कर सकते हैं।
हाँ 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 बिल्कुल सही है। हाँ मतलब हम अपनी मॉडिफाइड लाइफ स्टाइल जो अभी आपने बताया उसके माध्यम से हम उस पर कुछ न कुछ उसको कंट्रोल कर सकते हैं या उस तकलीफ़ को मतलब ना आने पाए या थोड़ा देर से आए, ऐसा कुछ तो कर ही सकते हैं।
मॉडिफाइड लीजिए जी जी कंट्रोल कर सकते जी, देर से आए, एग्जैक्टली डिले कर सकते हैं, बिल्कुल।
हाँ हाँ डिले कर सकते हैं उसको। तो डॉक्टर साहब और क्या खान पान में सावधानी बरतनी चाहिए ये भी हमारे दर्शकों को बता दीजिए, क्या खाने से ठीक रहता है और कौन सी चीज़ें कुछ नुकसान भी कर सकती हैं क्या? जैसे एक तो आपने बताया कि पानी पीने का तरीका बदलिए,
तरीका बदलिए, बिल्कुल। और
कि भोजन के बाद थोड़ा सा पी लीजिए, लेकिन उसके बाद दो घंटे तक कुछ ना कर पानी पीजिए।
हम्म,
लिक्विड अगर लेंगे तो रात में हमें बार बार यूरिन के लिए जाना पड़ता है।
अक्सर लोग रात में दूध पीते हैं और वो बचपन से पुरखों से बताया हुआ चीज़ नुस्खा होता है, तो उसका दूध पीजिए, लेकिन उसका कुछ टाइम ऐसा कर लिए, क्योंकि अल्टीमेटली दूध भी एक लिक्विड है जो यूरिन बनाएगा, और बनाएगा तो रात में आपको यूरिन लगेगी, तो ये तो एक बट नेचुरल सी प्रोसेस है, तो उसको हम लोगों को थोड़ा अवॉइड करना है, जिससे कि नाइट नाइट स्लीप, देखिए एज के साथ वैसे भी नींद कम हो जाती है, तो इन सब चीज़ों को एक प्रिकॉशन बहुत ज़रूरी है।
हाँ हाँ, वो आदत पड़ी हुई है साहब बचपन से। हाँ हाँ बिल्कुल सही है।
डायबिटिक एज के साथ हमारे साथ डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर और तमाम और व्याधियाँ जुड़ जाती हैं, तो डायबिटीज़ वाले पेशेंट्स को वैसे भी यूरिन ज़्यादा रात में होती है, किडनी फेलियर वाले पेशेंट्स को ज़्यादा रात में ज़्यादा यूरिन होती है, तो उन लोगों को अगर यूरिन का वो कम करना है तो हमको पानी पे कंट्रोल करना पड़ेगा, वो बहुत ज़रूरी है।
हाँ, ये चीज़ें भी पैदा हो जाती हैं।
और साथ में एक जैसा मैंने बताया कि अब दवाएं इतनी अच्छी आ गई हैं कि दवाओं के माध्यम से हम लोग अपने लक्षणों को काफ़ी कंट्रोल कर सकते हैं। खाने पीने में विशेष ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, जैसे मैंने आपको अभी थोड़ी अभी मैंने थोड़ा सा आपको बताया था कि कैंसर के प्रतिरोधक क्षमता जो होती है, ये कुछ लाइकोपीन नाम का एक पदार्थ होता है जो टमाटर में पाया जाता है।
अभी जैसे गोभी का कुछ जिक्र कर रहे थे और ग्रीन टी। हाँ हाँ।
वो बॉडी को किसी भी प्रकार के कैंसर से और ख़ास तौर से प्रोस्टेट के कैंसर से प्रोटेक्ट करता है। कॉलीफ्लावर यानी गोभी में ये ये पदार्थ पाया जाता है। और साथ में जैसा मैंने बताया ग्रीन टी में भी बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि कैंसर से प्रोटेक्ट करते हैं। कुछ एंटीऑक्सीडेंट्स की चीज़ें बाज़ार में उपलब्ध हैं जो एंटीऑक्सीडेंट्स के नाम से कुछ टैबलेट्स और कैप्सूल आती हैं, ये आप ले सकते हैं।
जी जी।
ये ओवरऑल बॉडी की फिज़िकल फिटनेस को बढ़ाती हैं। तो विटामिन सी होता है, विटामिन सी आपको कैंसर से प्रोटेक्ट करता है। अल्कोहल, सिगरेट और जितनी भी इस तरह की चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें कैंसर को बढ़ाती हैं, क्योंकि अल्टीमेटली टेस्टोस्टेरोन हार्मोन लिवर में जाकर के मेटाबोलाइज होता है, ये सब लिवर को अफेक्ट करती हैं।
हम्म हम्म।
तो इसलिए इन सब चीज़ों का सेवन एक उम्र के बाद अगर कम हो तो ज़्यादा बेहतर है।
dr साहब, आपने बहुत अच्छी चर्चा की, हमारे दर्शकों को आपने बताया कि कैसे प्रोस्टेट की तकलीफ़ अगर हो रही है तो उसमें क्या इलाज करना चाहिए और नहीं हो रही है तो उसको कैसे ठीक किया जा सकता है। इस पर आपने बहुत अच्छी चर्चा की, आपको धन्यवाद। तो दर्शकों, आज आपने जाना कि प्रोस्टेट में रोग को कैसे हम डिले कर सकते हैं। एज का सवाल है, जैसे जैसे बढ़ती है उम्र, इस तरीके की तकलीफ़ें तो अपने आप आती हैं, उनसे बचाव के साधन हमें अपनाने चाहिए और बचाव के साधन अपनाते रहेंगे तो निश्चित रूप से हम रोग की उस भयावहता से दूर रहेंगे। सेहत के सूत्र में आज इतना ही। आप देखते रहिए JMD News.